प्रिय हिंदी मित्रों, नमस्कार। Hightech Hindi परिवार में आपका स्वागत है। एक नए वीडियो के साथ हम आज पुनः उपस्थित हैं। बहुत ख़ास वीडियो है। आज का वीडियो अति महत्वपूर्ण है, सभी विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण है। लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी बात, हमने कल एक प्रश्न अपने चैनल पर डाला था और आप सभी ने उसका उत्तर दिया, ये आप देख सकते हैं। हमने प्रश्न पूछा था, जो हमने की बात भी करी थी रिवीजन सीरीज बारह में, कि प्रेमचंद का हिंदी में देवनागरी लिपि में, यहाँ मैंने क्लियर भी किया, इसीलिए हिंदी में से कई बार धोखा हो जाता है, तो देवनागरी लिपि में लिखा गया उनका पहला उपन्यास कौन सा है। तो ये तो खैर आप कैंसिल ही कर दीजिए। ये जिन मित्रों ने इनका उत्तर दिया है शायद उन्होंने पूरा ध्यान नहीं दिया, ठीक से चीज़ों को पढ़ा नहीं। वरदान और प्रेमा जो है उनके उर्दू में लिखे गए उपन्यास हैं और ये बाद में अनुदित किए गए हैं, तो इनको तो निकाल ही दीजिए। सबसे ज़्यादा जो कन्फ्यूजन क्रिएट करता है वो है सेवा सदन और कायाकल्प। आप उत्तर लगाते समय ये बहुत ही ज़्यादा असमंजस हो जाता है कि उत्तर सेवा सदन है या कायाकल्प है। मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, वैसे रिवीजन सीरीज बारह में हमने बताया था कि सेवा सदन जो है वो उनका बाजारे हुस्न जो उपन्यास है उसका रूपांतरण है सेवा सदन, और ये इसका जो प्रकाशन है ये पहले होता है, लेकिन ये अनुदित उपन्यास है, बाद में आता है कायाकल्प। और जो कायाकल्प उपन्यास इनका है वो ऐसा उपन्यास है जो मूलतः हिंदी में लिखा गया है। ये जो सेवा सदन है ये पहले उर्दू में लिखा गया है, बाद में हिंदी में इसका अनुवाद किया गया है, लेकिन जो कायाकल्प है वो हिंदी में ही लिखा गया। तो इसका उत्तर क्या होगा? कायाकल्प होगा। अब एक बात और कि ये जो प्रश्न आपको दिया गया था, इस प्रश्न को आपको सीरियसली लेना है कि नहीं लेना है। मित्रों, मैं आपको बता दूं कि ये प्रश्न जब आप देख रहे होंगे तो निसंदेह आप उस समय YouTube पर होंगे, यानी कि आप पढ़ाई नहीं कर रहे होंगे, आप YouTube चला रहे होंगे, तभी ये प्रश्न आपकी नज़र के सामने होगा। ऐसे में आपको क्या करना है कि अगर आपको ज़रा भी कन्फ्यूजन लगता है, ज़रा भी डाउट लगता है, तो आपको तुरंत जाकर के रिवीजन सीरीज बारह वीडियो देखना चाहिए। उससे क्या होगा, कायाकल्प जो है ये प्रश्न तो आपका क्लियर ही होगा, साथ ही साथ क्या होगा कि उस वीडियो में जो अन्य प्रश्न हिंदी के दिए गए हैं वो प्रश्न भी आपके सही हो जाएंगे, उनका फिर से एक बार रिवीजन हो जाएगा। तो ऐसे में क्या करना है कि आपको बार-बार जितनी बार हो सके इन प्रश्नों को देखना, सुनना और समझना है, तब जा कर के जो है ये प्रश्न आपको कंठस्थ होंगे। हिंदी पढ़ने का एकमात्र एकमेव तरीका यही है। चौरासी लोगों ने इसमें वोट किया था और उनमें से तेरह लोगों ने माना सेवा सदन कायाकल्प, अधिकतम लोगों ने माना है। आपकी तैयारी अच्छी है, फिर भी इस तरीके का कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह तो बहुत ही सरल, बहुत ही आसान प्रश्न था। तो अब आइए हम आज की वीडियो पर चर्चा करते हैं। व्यक्तित्व कृतित्व सीरीज के अंतर्गत हम वीडियो लेकर के आए हैं। इससे पहले कई विद्वानों पर चर्चा हो चुकी है। आज हम बात करेंगे तुलसीदास पर। तुलसीदास कितने महत्वपूर्ण हैं ये हिंदी के विद्यार्थी को बताने की ज़रूरत नहीं है। हमने कक्षा एक से लेकर के और परास्नातक तक तुलसीदास को पढ़ा है। हम पढ़ा करते थे तुलसी, सूर, कबीर, बिहारी, इन चारों से परीक्षा हारी। यानी परीक्षा में ये जो चार कवि हैं, तुलसी, सूर, कबीर, बिहारी, इनसे तो प्रश्न आना ही आना है, इनसे तो जीवनी आनी ही आनी है हाई स्कूल इंटर में, तो हम उनकी तैयारी करते थे। आज भी तुलसीदास बहुत महत्वपूर्ण है, चाहे N T A NET J R F की परीक्षा हो, T G T P G T की हो, K V S N V S की हो, फर्स्ट ग्रेड हो, कॉलेज लेक्चर हो, परीक्षा कोई भी हो, तुलसीदास अति महत्वपूर्ण है। आज हम तुलसीदास पर बात करेंगे। तुलसीदास पर बात करने के लिए कई वीडियो बनाए जा सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, कितने भी आप बना दीजिए, फिर भी ये पहला वीडियो लेकर के आए हैं जिसमें हम सामान्य उनके जीवन परिचय की बात करेंगे, उनकी कृतियों की बात करेंगे। दूसरा वीडियो जो लेकर के हम आएंगे उनमें तुलसीदास की जो महत्वपूर्ण बारह कृतियाँ हैं, तुलसीदास की कुल कितनी महत्वपूर्ण कृतियाँ हैं, बारह कृतियाँ हैं, प्रामाणिक कृतियाँ हैं, जिसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना है, उन बारह की बारह कृतियों पर बात करेंगे। इसके बाद एक तीसरा वीडियो हम और लेकर के आएंगे जिसमें तुलसीदास के संबंध में जो महत्वपूर्ण कथन हैं, जो विद्वानों की महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं, उन पर बात की जाएगी। तो आइए हम तुलसीदास पर बात करते हैं। वाल्मीकि के बाद युग के सारे अंतर्विरोध को समेटते हुए किसी ने रामचरित को लेकर इतने महत्वपूर्ण और प्रभावशाली ग्रंथों का सृजन नहीं किया जितना कि तुलसीदास ने किया। अक्षय कीर्ति का आधार इनके रामचरित मानस ही है, फिर भी इनकी अन्य कृतियां जो हैं तुलसी की, चाहे वह कवितावली हो, विनय पत्रिका हो, गीतावली हो, वे भी कम महत्वपूर्ण नहीं हैं। अतः उनका यथोचित मूल्यांकन उनकी समग्र रचनाओं के संदर्भ में होना ही चाहिए, किंतु अन्य भक्तों और कवियों की तरह उनका भी प्रामाणिक जीवन वृत्त हमको उपलब्ध नहीं होता। आप सोच रहे होंगे कि बार-बार हमको बताया जाता है कि ये जो पुराने कवि हैं, जो मध्यकालीन कवि हैं, उनके जीवन वृत्त नहीं मिलते। क्यों नहीं मिलते? कभी आपको खुद से भी पूछना चाहिए कि इनके जीवन वृत्त क्यों नहीं मिलते। इनके जीवन वृत्त इसलिए नहीं मिलते क्योंकि जो उनका समय था, उस समय के जो कवि होते थे वो आत्मगोपन, आत्मगोपन उनका होता था, अपने आप को छुपा करके, अपने आप को बचा करके जो साहित्य की मूल भावना है उसको वो सामने लाते थे। और दूसरी बात ये थी कि जो उस समय के कवि होते थे वे आत्मश्लाघा के शिकार नहीं होते थे। आत्मश्लाघा से आशय है कि खुद की खुद से तारीफ करना, ये काम उस दौर के कवि नहीं करते थे जो आज के ग्लोबलाइज टाइम के लोग करते हैं। खुद से खुद की तारीफ करना, ये काम वो स्वयं नहीं करते थे। इसीलिए क्या होता, आप सोच करके देखिए कि इतनी ज़्यादा पुस्तकें लिखने के बाद उन्होंने कहीं ये नहीं लिखा कि उनका जन्म कब हुआ था, उनकी मृत्यु कब हुई थी, उनके माता-पिता का क्या नाम था, और इसीलिए विद्वानों में उन पर अलग-अलग राय है। खैर, हम बात करते हैं तुलसीदास पर। तुलसीदास का जन्म जो पुस्तकों में मिलता है पंद्रह सौ नवासी विक्रमी संवत, पंद्रह सौ चौवन विषय कालिंदी के तीर, ऐसे करके एक पंक्ति है, श्रावण शुक्ला सप्तमी तुलसी धरो शरीर, ये पंक्ति है पंद्रह सौ चौवन विषय कालिंदी के तीर, ये है कालिंदी के तीर कहा गया है। जन्म स्थान जो इनका है राजापुर, हालांकि यह भी विवादित है, राजापुर बांदा जिला उत्तर प्रदेश का है और वहाँ पर बताया जाता है कि तुलसी का जन्म हुआ था। पिता का नाम इनके आत्माराम दुबे था। प्रश्न आता है, माता का नाम इनके हुलसी था। इस संबंध में एक दोहा भी मिलता है, रहीम का दोहा मिलता है। रहीम और तुलसी लगभग समकालीन थे। सुरतीय नरतीय नागतीय सब चाहत अस्कोय, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सुत होए। ये पंक्ति जो है लिखी थी रहीम ने, रहीम की पंक्ति है, सुरतीय नरतीय नागतीय सब चाहत असिकोय, गोद लिए हुलसी, यहाँ पे हुलसी शब्द आया है कि गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो, सबको जो है तुलसी जैसा सुत चाहिए, तुलसी जैसा पुत्र चाहिए। मृत्यु इनकी हुई थी 1680 विक्रमी संवत, यानी सन जो है 1623 में। इस पर भी जो है दोहा है। बचपन का नाम इनके राम बोला था। ऐसा माना जाता है कि जब इनका जन्म हुआ था तो उस समय इनके मुंह से जो पहला शब्द निकला था वह राम का निकला था। अब इनका लालन पालन माता पिता के होने के बाद भी मुनिया ने किया। क्यों किया भाई, ये प्रश्न एक महत्वपूर्ण है। एक दासी थी मुनिया, उन्होंने किया। किया इसलिए क्योंकि तुलसी का जो जन्म था वो ब्राह्मण परिवार में हुआ था और उस समय ज्योतिष के हिसाब से अभुक्त मूल नक्षत्र था और ऐसा माना जाता था, ये कपोल कल्पित धारणाएं थी कि अभुक्त मूल नक्षत्र में यदि किसी भी पुत्र का या घर में किसी भी संतान का जन्म होता है तो वह जो है परिवार के लिए शुभ नहीं है। ऐसे में तुलसी का जो है परित्याग कर दिया गया था उनके माता-पिता के द्वारा और बाद में उनका लालन पालन मुनिया नाम की एक दासी ने किया था। इस संबंध में कवितावली में अपनी बाल्यावस्था की विपन्नता को लेकर तुलसी ने लिखा भी है। मातु पिता जग जाई तजो, विधिहू न लिखी कछु भाल भलाई, नीच निरादर भाजन कादर, कुकुर टूकन लाग लगाई। इस तरीके की पंक्ति हमें तुलसी के साहित्य में देखने को मिलती है। तुलसी बार-बार अपने बारे में, अपने बचपन के बारे में, अपने जीवन के दुख दारिद्र्य के बारे में भी लिखते हैं, समय काल, देश काल, परिस्थितियों के बारे में भी लिखते हैं। तो ये जो है लालन पालन उनका मुनिया ने किया। विवाह जो है तुलसी का हुआ था दीनबंधु पाठक की सुंदर कन्या रत्नावली से। शुरू के दिनों में रत्नावली पर ये इतने ज़्यादा आसक्त थे, मोहित थे या अपनी पत्नी से इतना प्यार करते थे कि ये भी एक कथा है कि एक बार वो जो है बरसात की रात थी, अंधेरी रात, अमावस्या, और उसमें ये उससे मिलने चले गए थे और ऐसे में उन्होंने जो है इन, इनको फटकार लगाई थी। कहा था जो है वो पढ़ी लिखी स्त्री थी और उन्होंने कहा था कि अस्थि चर्म में देह मम ता में ऐसी प्रीति ऐसी तो श्री राम में होत न तो भवभीत। उन्होंने कहा था मतलब कि जिस प्रकार से आपने आप हमसे प्रेम करते हैं, यदि इस प्रकार का प्रेम आप भगवान से, ईश्वर से करें तो क्या होगा कि आपका जीवन तर जाएगा। और उसके बाद ऐसा माना जाता है कि तुलसी ने वैराग्य धारण कर लिया था। अगर सन की बात की जाए तो गोस्वामी तुलसीदास का जन्म 1532 ईस्वी में और मृत्यु जो है वो 1623 ईस्वी में हुई थी। ऊपर बात की जा की जा चुकी है, वहाँ संवत बताया गया है, यहाँ पर हमने सन की बात की है। इनको याद करना भी बहुत आसान है। ये देखिए यहाँ पंद्रह है, पंद्रह के बाद सोलह, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। पंद्रह और सोलह में ये बत्तीस है और बत्तीस का आप उल्टा कर देंगे तो ये तेईस हो जाएगा। यहाँ तीन दो है, यहाँ दो तीन है। तो क्या है कि जब भी हम अध्ययन कर रहे हो हिंदी साहित्य का, हमें एक स्मार्ट पढ़ाई करने की ज़रूरत है और उनमें इन चीज़ों पर हमको ध्यान देना है। अगर हम गौर करेंगे इन चीज़ों पर तो हमें रट्टाफिकेशन वाली जो पढ़ाई है वो नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि रटने में क्या होता है, चीज़ें अक्सर भूलती हैं। अगर आप उनको लेकर के एक समझ विकसित करते हैं तो चीज़ें आपको कभी नहीं भूलती। पंद्रह इधर, इधर सोलह आपको दिख रहा है, इधर बत्तीस है, इधर आपको तेईस दिख रहा है। एक तरफ ये ज़्यादा हो रहा है और दूसरी तरफ ये कम हो रहा है और उल्टा चल रहा है। बत्तीस को यहाँ तेईस कर दिया गया है। तुलसीदास के दीक्षा गुरु जो थे वो स्वामी नरिहरानंद थे। नरिहर दास जो थे उन्होंने, उनसे जो है गोस्वामी तुलसीदास ने दीक्षा ली थी, जबकि इनके शिक्षा गुरु जिससे उन्होंने संस्कृत साहित्य की और अन्य साहित्य की शिक्षा पाई थी, उनका नाम था शेष सनातन। ये काशी के विद्वान थे शेष सनातन। उन्हों से उन्हों से उन्होंने जो है गोस्वामी तुलसीदास ने शिक्षा पाई थी। कबीर पर हमने वीडियो बनाया है, आप देख सकते हैं। गोस्वामी तुलसीदास के जन्म को लेकर हमने ऊपर बात की थी। गोस्वामी तुलसीदास के जन्म को लेकर के मतभेद है। एटा के जो सूकर क्षेत्र है यानी कि सोरो जो है, उसको भी कुछ विद्वान इनका जन्म स्थान मानते हैं। उन विद्वानों में प्रमुख नाम है लाला सीताराम का, गौरी शंकर द्विवेदी का, हजारी प्रसाद द्विवेदी का, राम नरेश त्रिपाठी। राम नरेश त्रिपाठी जिन्होंने कविता कौमुदी लिखी है और हमने अपने एक वीडियो में बताया है कि इन्होंने ग्राम गीत लिखे हैं। सवाल पूछा जाता है कि निम्न में से किन विद्वानों ने ग्राम गीत लिखे हैं, तो राम नरेश त्रिपाठी जो है ग्राम गीत लिखने वाले विद्वान हैं। हिंदी में कम लोगों ने ग्राम गीत लिखा है। रामदत्त भारद्वाज ने सोरो, एटा जिले का जो सूकर क्षेत्र है सोरो, उसको जन्म स्थान माना है तुलसी का, और गणपति चंद्र गुप्त ने माना है। आप कमेंट में हमें लिख करके बताएंगे कि गण गणपति चंद्र गुप्त के हिंदी साहित्य के इतिहास का क्या नाम है। अगला है राजापुर जिला बांदा। अभी जो ऊपर हमने बात की थी, जो अक्सर विद्वान मानते हैं, शुक्ल जी ने भी माना है, राजापुर जो जिला बांदा में पड़ता है उसको जो है गोस्वामी तुलसीदास का जन्म स्थान मानने वाले विद्वान हैं बेनी माधवदास, महात्मा रघुवर दास, शिव सिंह सेंगर, शिव सिंह सेंगर भी मानते हैं, राम गुलाम द्विवेदी भी मानते हैं और आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं कि गोस्वामी तुलसीदास का जन्म राजापुर जिले के बांदा गांव में, बांदा जिले के राजापुर गांव में गोस्वामी तुलसीदास का जन्म हुआ था। गोस्वामी तुलसीदास आचार्य शुक्ल के अनुसार स्मार्त ब्राह्मण वैष्णव थे। ये प्रश्न भी परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है। ये जो इनके जन्म स्थान को लेकर के विवाद है, उस पर प्रश्न यह बनता है कि निम्न में से किन विद्वानों ने राजापुर को, जो बांदा जिले में पड़ता है, उसको गोस्वामी तुलसीदास का जन्म स्थान माना है। अब इन्हीं में आपको सोरो सूकर वाला किसी एक विद्वान को मिला करके प्रश्न बना दिया जाएगा और प्रश्न इस प्रकार से जटिल हो जाएगा। खास करके NTA NET-JRF की परीक्षा या कॉलेज लेक्चरर की परीक्षा में ऐसे सवाल बनते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी काव्य की प्रौढ़ता के युग का आरंभ जो होता है वो गोस्वामी तुलसीदास के द्वारा होता है। तुलसीदास हिंदी में एक अति विशिष्ट और बहुत बड़ा नाम है। भक्त शिरोमणि कहे जाते हैं गोस्वामी तुलसीदास। गंभीर मनीषा, प्रखर मेधा, व्यापक अनुभव जगत। गोस्वामी तुलसीदास का अनुभव जगत भी व्यापक था। उदात्त भावबोध, गहन संवेदनशीलता, अटूट सांस्कृतिक निष्ठा, नीर क्षीर विवेक, सुदृढ़ सामाजिक संशक्ति, सृजनशील कल्पना, अनाहत अस्मिता बोध और आराध्य के प्रति अनन्य भाव, ऐसी चीज़ें जो है हमें गोस्वामी तुलसीदास के व्यक्तित्व में देखने को मिलती हैं। गोस्वामी तुलसीदास के संबंध में विभिन्न विद्वानों ने अपनी अपनी बात कही है और वो परीक्षा में पूछी जाती है और महत्वपूर्ण भी है। तो क्या कहा है गोस्वामी तुलसीदास के संबंध में? नाभादास जी का कथन है कि इन्हें कलिकाल का वाल्मीकि कहना चाहिए, क्योंकि वाल्मीकि जो है उन्होंने राम कथा जो है तुलसी से पहले कही है और उसके बाद तुलसी ने ही हिंदी में, वाल्मीकि ने संस्कृत में कही है और तुलसी ने हिंदी में कही है। कलिकाल का वाल्मीकि कहना चाहिए, ये मानना है नाभादास का। गोस्वामी तुलसीदास को स्मिथ जो विद्वान थे, अंग्रेज विद्वान हैं स्मिथ, इन्होंने मुगल काल का, मुगल काल पर स्मिथ ने जो है ढेर सारे प्रामाणिक ऐतिहासिक दस्तावेज लिखे हैं और उन्होंने कहा है कि मुगल काल का सबसे महान व्यक्ति ये गोस्वामी तुलसीदास को कहा है। किसने कहा है? स्मिथ ने कहा है, परीक्षा में पूछा जाता है। जॉर्ज ग्रियर्सन, जॉर्ज ग्रियर्सन ने हिंदी साहित्य का कौन सा इतिहास लिखा है? आप कमेंट में हमें लिख करके बताएं। तुलसीदास को बुद्ध देव के बाद देखिए कितनी बड़ी जो है इन्होंने उपाधि दे दी है, कितनी बड़ी बात कह दी है गोस्वामी तुलसीदास के लिए। इससे गोस्वामी तुलसीदास के व्यक्तित्व का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि एक विदेशी विद्वान है, वो बुद्ध के बाद जो है तुलसी को भारत का सबसे बड़ा लोकनायक कह रहा है। जॉर्ज ग्रियर्सन ने कहा है कि तुलसीदास को बुद्ध देव के बाद सबसे बड़ा लोकनायक कहा जाना चाहिए। अमीर खुसरो पर हमारा वीडियो है, आपको देखना चाहिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है, हालांकि हम कथनों पर अलग से वीडियो लाएंगे, लेकिन बीच-बीच में हमने एक दो कथन आपको दिए हैं जो अति महत्वपूर्ण हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार इनकी वाणी की पहुंच मनुष्य के सारे भाव व्यवहार तक है। एक ओर तो व्यक्तिगत साधना के मार्ग में विरागपूर्ण भगवत भजन, ये भागवत नहीं भगवत है, भगवत भजन का उपदेश करती है, तो दूसरी ओर लोक पक्ष में आकर पारिवारिक और सामाजिक कर्तव्यों का सौंदर्य दिखाकर हमें मुग्ध करती है। बहुत बड़ी बात है, आपको हिंदी के किसी कवि में इस तरीके का पारिवारिक बोध, कौटुंबिक कवि आपको नहीं दिखेगा। तुलसी जो है वो एक कौटुंबिक कवि हैं, उन्होंने जो लोक का सांस्कृतिक पक्ष है उसको बखूबी दिखाया है। हम इस पर बात करेंगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ही यह एक कवि हिंदी को पूर्ण साहित्यिक भाषा सिद्ध करने के लिए काफ़ी है। तुलसी की जो भाषा है वो विशुद्ध है, उन्होंने जो भी अवधि का प्रयोग किया है तो वो भी अच्छा है। जहाँ पे हिंदी प्रयोग की है, संस्कृत प्रयोग किया है, ब्रज का इस्तेमाल किया है, वहाँ भी वो सिद्ध हस्त साबित होते हैं, ऐसा मानना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार तुलसीदास जी उत्तरी भारत की समग्र जनता के हृदय मंदिर में पूर्ण प्रेम प्रतिष्ठा के साथ विराज रहे हैं। अब ये याद आपको कैसे होगा? ये याद ऐसे होगा जैसे आपने इसमें पकड़ा इनको पूर्ण प्रेम प्रतिष्ठा है, जनता का हृदय मंदिर, ये जनता शब्द का इस्तेमाल करते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। हजारी प्रसाद द्विवेदी इसी की जगह पर अगर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ये कथन कहा होता तो वो लोक का इस्तेमाल करते। हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार भारतवर्ष का लोकनायक, ये देखिए आप, इन्होंने लोक का प्रयोग किया है, जबकि शुक्ल जी जो है जनता का प्रयोग करते हैं। ये हिंदी में अक्सर पूछा भी जाता है, ये विवाद का विषय है और चर्चा का विषय है कि शुक्ल जी क्यों जनता का प्रयोग करते हैं और हजारी प्रसाद द्विवेदी क्यों लोक का प्रयोग करते हैं। भारतवर्ष का लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय का अपार धैर्य लेकर के आया हो। रामविलास शर्मा ने भी गोस्वामी तुलसीदास के संबंध में कहा है कि हिंदी का जातीय कवि, गोस्वामी तुलसीदास को हिंदी का जातीय कवि कहा है रामविलास शर्मा। हिंदी की जाति जाति की अवधारणा ही रामविलास शर्मा ने दी थी, जो बहुत प्रसिद्ध है। अमृतलाल नागर ने गोस्वामी तुलसीदास को मानस का हंस कहा है और इस पर इन्होंने उपन्यास भी लिखा है, मानस का हंस करके इनका उपन्यास है अमृतलाल नागर का। आप हमें बताएंगे कि ये जो जीवनी परक उपन्यास है अमृतलाल नागर का, जिस पर हमने वीडियो भी बनाया है, अमृतलाल नागर का ये जो जीवनी परक उपन्यास है मानस का हंस, इसका प्रकाशन वर्ष क्या है? गोस्वामी तुलसीदास रामानुजाचार्य की स्त्री संप्रदाय, रामानुजाचार्य ने स्त्री संप्रदाय प्रवर्तित किया था और विशिष्टाद्वैतवाद से प्रभावित थे गोस्वामी तुलसीदास। इनकी भक्ति भावना क्या थी? दास्य भाव की भक्ति भावना थी, ठीक। और सूर की भक्ति भावना क्या थी? हमने पिछले वीडियो में बताया है, रिवीजन वीडियो में। ऐसे ही प्रश्न आते हैं और ऐसे ही आपको अपनी समझ डेवलप करनी है, जो कि बिना जो है किसी के समझाए आपको समझ में नहीं आएगी। तुलसी की जो भक्ति भावना थी वो दास्य भाव की है, जबकि सूर की जो भक्ति भावना थी वो सख्य भाव की है, सखा मानते हैं, और जबकि तुलसी जो है वो राम का दास स्वयं को मानते हैं। गोस्वामी तुलसीदास की जो गुरु परंपरा है, प्रश्न यहाँ से भी बनता है, गोस्वामी तुलसीदास की जो गुरु परंपरा है उसका क्रम क्या है? सबसे पहले तो राघवानंद हैं, राघवानंद के शिष्य हैं रामानंद, रामानंद के शिष्य हैं अनंतानंद, अनंतानंद के शिष्य हैं नरिहरियानंद और नरिहरियानंद के शिष्य हैं गोस्वामी तुलसीदास। और गोस्वामी तुलसीदास के शिष्य अगर पूछ लिया जाता है, यहाँ हमने लिखा नहीं है पर आप जान लीजिए, बेणी माधवदास। बेणी माधवदास जो थे वो गोस्वामी तुलसीदास की शिष्य परंपरा में आते हैं। तो राघवानंद हैं, उसके बाद रामानंद हैं, फिर अनंतानंद हैं, नरिहरियानंद हैं, तुलसीदास हैं और बेणी माधवदास हैं। गोस्वामी तुलसीदास के मित्रों का जब नाम लिया जाता है तो उनमें बड़े-बड़े लोगों का नाम लिया जाता है। नवाब अब्दुल रहीम खान खाना का नाम लिया जाता है, महाराज मान सिंह का नाम लिया जाता है, नाभादास का नाम लिया जाता है, मधुसूदन सरस्वती और टोडरमल का नाम लिया जाता है। ये सभी मध्यकाल के अति विशिष्ट लोग हैं जिन जो गोस्वामी तुलसीदास की मित्र मंडली में शामिल थे। हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियों पर हमारा वीडियो है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल पर बनाया गया है, आपको देखना चाहिए। गोस्वामी तुलसीदास कृत ग्रंथों की संख्या की बात अगर की जाए तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने गोस्वामी तुलसीदास के कुल बारह ग्रंथ माने हैं, जिनमें पांच बड़े ग्रंथ हैं और सात छोटे ग्रंथ हैं। गोस्वामी तुलसीदास की पांच लघु कृतियों की अगर बात की जाए तो वैराग्य संदीपनी, ये आकार के आधार पर बात किया जा रहा है। गोस्वामी तुलसीदास के जो छोटे ग्रंथ हैं उनमें वैराग्य संदीपनी, रामलला नहछू, जानकी मंगल, पार्वती मंगल, बरवे रामायण को पंचरत्न भी कहा जाता है। गोस्वामी तुलसीदास की प्रथम रचना, ये परीक्षा में पूछा जाता है, प्रथम रचना है इनकी वैराग्य संदीपनी और अंतिम रचना है इनकी कवितावली। कवितावली में ही हनुमान बाहुक परिशिष्ट के रूप में जोड़ा गया है। रामचरितमानस का रचना जो है की रचना हुई थी संवत 1631 में, चैत्र शुक्ल रामनवमी के दिन, दिन मंगलवार था। इसकी रचना दो वर्ष सात माह और 26 दिन लगा था इसकी रचना करने में गोस्वामी तुलसीदास को। आप हमें बताएंगे कि ये जो रामचरितमानस का रचना काल है ये संवत में है, सन में क्या होगा। रामाज्ञा प्रश्नावली तुलसीदास द्वारा रचित एक ज्योतिष ग्रंथ है। प्रश्न पूछा जाता है कि तुलसीदास की वह कौन सी रचना है जो ज्योतिष ग्रंथ है। अब नाम आपको दिया जाएगा कवितावली, गीतावली, दोहावली और रामाज्ञा प्रश्नावली। तो उत्तर सही हो गया रामाज्ञा प्रश्नावली। कृष्ण गीतावली में गोस्वामी तुलसीदास जी ने कृष्ण से संबंधित पदों की रचना की है और पार्वती मंगल में पार्वती और शिव के विवाह को दिखाया है। गोस्वामी तुलसीदास ने इस पर अलग से भी बात की जाएगी इन सारी कृतियों पर, लेकिन आज एक सामान्य परिचय, एक सरसरी नज़र आपको हम इस पर डाल रहे हैं। रामचरितमानस और कवितावली में गोस्वामी तुलसीदास जी ने कलिकाल का वर्णन किया। बहुत बढ़िया प्रश्न है। प्रश्न पूछा जाता है निम्न में से किन रचनाओं में गोस्वामी तुलसीदास जी ने कलिकाल का वर्णन किया है।
अब प्रश्न अगर ये बनेगा और साथ में उन्होंने दो दो नाम दिए, जैसे कि रामचरितमानस कवितावली, कवितावली दोहावली, दोहावली गीतावली, गीतावली वैराग्य संदीपनी, तो आप क्या उत्तर बताएंगे उसमें? अगर ऐसे पूछा जाता है तो इसका उत्तर होगा रामचरितमानस और कवितावली। कवितावली में बनारस अर्थात काशी के तत्कालीन समय में फैली महामारी का वर्णन जो है वो उत्तरकांड में किया गया है। कवितावली में उत्तरकांड है और रामचरितमानस में भी उत्तरकांड है। TULSIDAS ने अपने बाहु रोग से मुक्त के लिए हनुमान बाहुक की रचना की है। हनुमान बाहुक की रचना क्यों की है उन्होंने? बाहु रोग से मुक्ति पाने के लिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लोकमंगल की साधना अवस्था का काव्य माना है रामचरित मानस को। लोकमंगल की साधनावस्था और लोकमंगल की सिद्धावस्था, ये दो पारिभाषिक शब्द दिए हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपनी आलोचना पर। उस पर अलग से वीडियो बना करके कभी हम चर्चा करेंगे और आपको समझाएंगे कि लोकमंगल की साधना अवस्था क्या होता है और लोकमंगल की सिद्धावस्था क्या होता है। आप अक्सर जो गाइडें पढ़ते हैं उनमें कहीं नहीं दिया रहेगा। अब आपको सोचना चाहिए कि अगर आप हिंदी पढ़ते हैं तो लोकमंगल की साधना अवस्था क्या है और लोकमंगल की सिद्धावस्था क्या है। रामचरितमानस में सात कांड या सात सोपान हैं जिनका क्रम इस प्रकार है: बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्यकांड, सुंदरकांड, लंका कांड और उत्तरकांड। ये क्या है? ये सात जो कांड हैं या सात सोपान हैं, ये इनका क्रम है। बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्यकांड, सुंदरकांड, लंका कांड और उत्तरकांड। इनका आप जो है क्रम भी बना सकते हैं समझने के लिए। B A A S L U, ये अगर आप बना लेते हैं तो इससे आपको चीज़ याद हो जाएगी। ठीक, तो इस प्रकार ये बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्यकांड, सुंदरकांड, लंका कांड और उत्तरकांड, ये सात सोपानों का क्रम है। अयोध्या कांड रामचरितमानस का हृदय स्थल कहा जाता है। परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है कि मानस का हृदय स्थल किस कांड को कहा जाता है। इस कांड की चित्रकूट सभा को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने एक आध्यात्मिक घटना की संज्ञा दी है। यह भी परीक्षा में पूछा जाता है। चित्रकूट सभा में वेदनीति, लोकनीति और राजनीति का समन्वय दिखाई पड़ता है। रामचरितमानस की रचना गोस्वामी TULSIDAS ने स्वांतः सुखाय, स्वांतः सुखाय से आशय है कि अपने सुख के लिए और इसके साथ साथ लोकहित और लोकमंगल के लिए इन्होंने रामचरितमानस की रचना की है। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस के मार्मिक स्थल क्या हैं? परीक्षा में यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। रामचरितमानस के मार्मिक स्थल हैं राम का अयोध्या से त्याग, पथिक के रूप में वनगमन। जब वो जाते हैं तो वो पूरी तरीके से जो है उन्होंने अपना जो राजसी ठाट बाट है उसको छोड़ करके जाते हैं।
सामान्य जनमानस की तरह जाते हैं और पथिक के रूप में वनगमन करते हैं। चित्रकूट में राम और भरत का मिलाप, ये जब मिलाप होता है तो ये अपने आप में एक आध्यात्मिक घटना है। सबरी का आतिथ्य जो है, लक्ष्मण को शक्ति लगने पर राम का जो विलाप है और भरत की प्रतीक्षा है जो राम के लौट आने पर लंका जीतने के बाद, ये सभी क्या है, सभी के सभी रामचरितमानस के मार्मिक स्थल हैं। तुलसी ने रामचरितमानस की कल्पना मानसरोवर के रूप में की है, जिसमें सात कांड और सात सोपान हैं, उनकी चर्चा ऊपर की जा चुकी है। चार वक्ता श्रोता के युग्म हैं और वो चार घाट भी बताए हैं उन्होंने। सप्त सोपान के चारों घाटों का संक्षिप्त वर्णन इस प्रकार है। जो प्रथम वक्ता श्रोता युग्म है वो शिव पार्वती हैं और घाट का नाम है संवाद ज्ञान घाट, जहाँ पर शिव पार्वती का संवाद चलता है, यानी कि शिव कथा सुनाते हैं और पार्वती सुनती हैं। ये वक्ता श्रोता का युग्म है। राम की कथा सुनाई जाती है। राजघाट पे काक भुसुंडी गरुण संवाद है। उपासना घाट पनघट है, जहाँ याज्ञवल्क्य भारद्वाज का संवाद है। और पंचायती घाट है, जहाँ तुलसी ने लिखा रामचरितमानस और सुनते कौन है, संत लोग सुनते हैं, संत संवाद है। और प्रपत्ति घाट और गाय घाट उसको कहा जाता है। मानस रूपक तुलसी साहित्य का सबसे बड़ा रूपक है। मानस जो रूपक है ये तुलसी साहित्य का सबसे बड़ा रूपक है। अलंकार योजना की अगर बात की जाए रामचरितमानस में तो तुलसी को जो है विभिन्न उपाधियां दी हैं विद्वानों ने। रूपकों का बादशाह तुलसी को कहा है लाला भगवान दीन ने और डॉक्टर बच्चन सिंह ने, आलोचक बच्चन सिंह जिन्होंने हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास लिखा है, उन्होंने रूपकों का बादशाह कहा है तुलसी को। लाला भगवान दीन ने भी यही बात कही है। अनुप्रास का बादशाह कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने और उत्प्रेक्षाओं का बादशाह कहा है डॉक्टर उदय भान सिंह ने। उदय भान सिंह ने गोस्वामी तुलसीदास को उत्प्रेक्षाओं का बादशाह माना है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है कि तुलसी का संपूर्ण समन्वय की विराट चेष्टा करते हैं रामचरितमानस में। रामचरितमानस पर सर्वाधिक प्रभाव आध्यात्म रामायण का पड़ा है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। तुलसीदास ने सर्वप्रथम अपना मानस जो है वो रसखान को सुनाया था, ये भी प्रश्न पूछा जाता है परीक्षा में। रामचरितमानस की प्रथम टीका अयोध्या के बाबा रामचरण दास ने लिखी थी, यह प्रश्न भी महत्वपूर्ण है। रामचरितमानस की प्रथम टीका किसने लिखी? तो ये अयोध्या के बाबा रामचरण दास ने रामचरितमानस की पहली टीका लिखी। गोस्वामी तुलसीदास के रचित पांच बड़े ग्रंथ कौन से हैं? पीछे भी शायद बताया गया ये रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली या कविता रामायण भी कहा जाता है कवितावली को, दोहावली और गीतावली। आठ जो छोटे ग्रंथ हैं वो हैं राम रामलला नेछू, श्री कृष्ण गीतावली, वैराग्य संदीपन, रामाज्ञा प्रश्नावली, वरवई रामायण, पार्वती मंगल, जानकी मंगल और हनुमान बाहुक। ये इनके बड़े छोटे ग्रंथ हैं। ये महत्वपूर्ण है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये यहाँ से प्रश्न अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है।
अवधी भाषा और ब्रज में तुलसी ने अपनी सर्वाधिक रचनाएँ की हैं। तो अवधी में रचित तुलसी के ग्रंथ कौन-कौन से हैं? रामचरितमानस उन्होंने अवधी में लिखा है और यह अवधी का भी प्रकार क्या है, बैसवाड़ी अवधी में लिखा है। रामलला नेहछू उन्होंने पूर्वी अवधी में लिखा है। बरवे रामायण पूर्वी अवधी में, जानकी मंगल पश्चिमी अवधी में और पार्वती मंगल भी पश्चिमी अवधी में लिखा है। जबकि ब्रज भाषा में उन्होंने आठ ग्रंथ लिखे हैं, दोहावली, कवितावली, श्रीकृष्ण गीतावली, गीतावली, रामाज्ञा प्रश्नावली, हनुमान बाहुक, वैराग्य संदीपनी और विनय पत्रिका। अब इसको आपको याद कैसे करना है, दोनों में से कोई एक आप याद कर लें, या तो अवधि के पांचों ग्रंथों के नाम आप याद कर लें या ब्रज के याद कर लें, तो ये चीज़ें आपके लिए आसान होंगी। ब्रज वाला याद करना ज़्यादा आसान है मेरी समझ से। कैसे? इनमें आप देख रहे हैं कि जो आठ ग्रंथ हैं उनमें से पांच ग्रंथ ऐसे हैं जिनमें वली आ रहा है लास्ट में, ठीक है। ये दोहावली है, कवितावली है, श्री कृष्ण गीतावली, गीतावली और रामाज्ञा प्रश्नावली। ये जो पांच ग्रंथ हैं ये जिनके पीछे वली आ रहा है ये सभी आप याद कर लें ब्रज में हैं। और उनके अलावा जो है तीन नाम और हैं, एक तो विनय पत्रिका, दूसरी वैराग्य संदीपनी और तीसरी हनुमान बाहुक। ये तीन और हैं एक्स्ट्रा जो ब्रज भाषा में लिखा गया है। और राम और अवधि की अगर बात की जाए तो रामचरितमानस जो बैसवाड़ी अवधि में, रामलला नेहछू पूर्वी अवधि में, बरवे रामायण पूर्वी अवधि में, जानकी मंगल पश्चिमी और पार्वती मंगल पश्चिमी अवधि में लिखा गया है। काव्य शैली गोस्वामी तुलसीदास ने अपनी संपूर्ण रचना जो उन्होंने बारह ग्रंथ लिखे हैं उनमें किन किन काव्य शैलियों का इस्तेमाल किया है यह महत्वपूर्ण है। प्रबंध काव्य में उनकी एक रचना है रामचरितमानस। दोहा और चौपाई शैली का प्रयोग किया गया। शैली भी परीक्षा में पूछा जाता है कि रामचरितमानस में किस शैली का इस्तेमाल किया गया है, तो ये है दोहा चौपाई शैली। इसी को आदिकाल में जब हम पढ़ते हैं तो इसी को कड़वक शैली भी कहा जाता है। दोहा चौपाई शैली को वहीं से इस शैली की शुरुआत हुई है। निबंध काव्य जानकी मंगल, पार्वती मंगल, रामलला नेहछू, ये सभी क्या है, निबंध काव्य है। रामलला नेहछू जो आपकी रचना है ये सोहर शैली में लिखी गई है। सोहर शैली क्या है, अवध के क्षेत्रों में वह शैली जो बच्चों के या बालक के जन्म के समय गाई जाती है गीत के रूप में, उस शैली को सोहर शैली कहा जाता है। मुक्तक काव्य शैली, मुक्तक काव्य शैली में कवितावली और हनुमान बाहुक की रचना की गई है। प्रबंध काव्य है रामचरितमानस, दोहा चौपाई शैली। निबंध काव्य के अंतर्गत जानकी मंगल और पार्वती मंगल है। रामलला नेहछू में सोहर शैली का प्रयोग किया गया है। मुक्तक काव्य शैली कवितावली और हनुमान बाहुक में मुक्तक काव्य शैली का इस्तेमाल किया गया है। दोहावली और रामाज्ञा प्रश्नावली पूरी तरीके से दोहा शैली में लिखी गई है, इस पे चौपाई नहीं है, सिर्फ दोहा है। दोहावली और रामाज्ञा प्रश्नावली। बरवे रामायण ये बरवे छंद में लिखा गया है, बरवे शैली है इसकी।
आपको अगर पता है तो आप बताएं कि बरवे जो छंद है इसमें कितनी मात्राएं होती हैं। विनय पत्रिका, विनय पत्रिका श्री कृष्ण गीतावली ये गीत शैली में लिखी गई। गीत शैली की शुरुआत कहाँ से होती है? हमने आपको बताया है कि गीत शैली की शुरुआत विद्यापति से होते हुए जो सूर में आती है वही बाद में हमें विनय पत्रिका और श्री कृष्ण गीतावली में तुलसीदास में देखने को भी मिलती है। वैराग्य संदीपनी, वैराग्य संदीपन ये दोहा चौपाई शैली में लिखी गई है। तो इस प्रकार गोस्वामी तुलसीदास पर ये एक सामान्य परिचय का वीडियो रहा। इसके बाद का जो वीडियो आपको, आपके लिए आएगा वो महत्वपूर्ण होगा और महत्वपूर्ण होगा क्योंकि वह और शोध करके और रिसर्च के बाद आएगा। महत्वपूर्ण कथनों पर हम वीडियो लेकर के आएंगे। साथ ही साथ हम जो है अन्य जो इनकी साहित्यिक चर्चाएं हैं, इनके जो महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं इन बारह ग्रंथों से, उन पर भी हम लेकर के एक वीडियो आएंगे। तो दो वीडियो तुलसीदास पर और आएगा। राजभाषा हिंदी पर हमने एक वीडियो बनाया हुआ है, जिन मित्रों ने अब तक नहीं देखा है, ये सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, उन सभी लोगों को देखना चाहिए इस वीडियो को। ये रहा तुलसीदास पर वीडियो। अगला वीडियो हम लेकर के शीघ्र उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। हिंदी विषय से किसी भी प्रकार की समस्या हो, प्रश्न हो, सुझाव हो या सहयोग हो तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं या कमेंट में लिख सकते हैं, हम उनका स्वागत करेंगे।